नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ यूनिट सिक्स एंड यूनिट सेवन। देखिए यूनिट सिक्स और यूनिट सेवन एक साथ इसलिए है क्योंकि यूनिट सेवन में काफ़ी कम कंटेंट था, तो मैंने सोचा कि इसी वीडियो में इस मतलब यूनिट सेवन के क्वेश्चन इंक्लूड कर लिए जाएँ। आज जो क्वेश्चन रहेंगे आपके Teacher Teaching and Technology के रहेंगे, यानी कि शिक्षक शिक्षण एवं तकनीक के रहेंगे, जो कि यूनिट सिक्स और सेवन के रहेंगे। ये BEd 1st Year का आपका सब्जेक्ट होता है। जो भी क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूँ आपके एग्जाम में वो आपको हंड्रेड परसेंट आपको मिलने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए। जो भी Most Important Question की वीडियो हैं जितनी भी हैं आपको वो सारी देखनी है, जिससे कि आपको वो लर्न हो जाए सारे क्वेश्चन और आप एग्जाम में अच्छे मेरिट बना पाएँ, अच्छे से अपने क्वेश्चन लिख पाएँ। क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा कम है लेकिन बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं यूनिट सिक्स और सेवन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका रहता है वो आपका शॉर्ट में रहेगा और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि सूक्ष्म शिक्षण से आप क्या समझते हैं, यानी कि माइक्रो टीचिंग के बारे में यहाँ पर पूछा है कि आप क्या समझते हैं। इंग्लिश में आ, आता है लिखा हुआ तो इतना आता है पेपर में, है ना, बिल्कुल इतना ही आएगा इंग्लिश में लिखा हुआ, हिंदी में आता है तो ऐसा आएगा। सूक्ष्म शिक्षण से आप क्या समझते हैं, यानी कि micro teaching only, micro teaching लिखा होगा सिर्फ वहाँ पर, आपको सीधा बताना है कि माइक्रो टीचिंग के बारे में पूछ रहा है, फिर आपको लिखना स्टार्ट कर देना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका फिर से आपका शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है। अनुशीलन प्रश्न कौशल या खोजपूर्ण प्रश्न कौशल के विषय में संक्षिप्त में बताएं। तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है जो कि शॉर्ट में रहेगा। Give a short description about skills of introducing lessons, है ना, ये आपका शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है। नीचे बात की जाए तो enumerate the components of skills of introducing lessons, है ना, तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका शॉर्ट में रहता है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि आपका शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर से छात्र अध्यापकों के लिए सूक्ष्म शिक्षण की क्या उपयोगिता है। तो छात्र अध्यापक यानी कि जो कि बच्चे बीएड कर रहे हैं उनको छात्र अध्यापक कहा जाता है। छात्र अध्यापकों के लिए सूक्ष्म शिक्षण की क्या उपयोगिता है, what is the use of micro teaching for pupil teachers, है ना, तो ये आपका शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से आपका ये शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है एक्शन रिसर्च। तो क्रिया अनुसंधान पर टिप्पणी लिखिए, क्रिया अनुसंधान पर आपको टिप्पणी लिख ली है, जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये रहता है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका रहेगा फिर से शॉर्ट में। शॉर्ट में आपका ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा कि क्रियात्मक अनुसंधान के विभिन्न सोपानों का विस्तृत वर्णन कीजिए, है ना। तो क्रिया क्रिया अनुसंधान आप पीछे करके आए हैं, इसके यहाँ पर इन्होंने क्या स्टेप्स आपके पूछ लिए हैं। देखिए अगर लॉन्ग में ये क्वेश्चन बनता तो कैसे बनता कि क्रिया अनुसंधान से आप क्या समझते हैं, ठीक है, और फिर ये इसमें ही जोड़ दिया जाता है कि क्रिया अनुसंधान के सोपान बताइए, यानी कि इसके स्टेप्स भी बताइए, फिर ये आपका क्या हो जाता, लॉन्ग में बन जाता, ठीक है। लेकिन अभी ये शॉर्ट में दो बार ऐसे पूछ लिया है, तो ये आपका Most Important Question आपका बनता है शॉर्ट में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपका रहेगा, ये आपका देखो ऐसे आएगा तो लॉन्ग में आएगा और ऐसे आएगा तो आपका शॉर्ट में आएगा। उद्दीपन परिवर्तन से आप क्या समझते हैं? उद्दीपन परिवर्तन से आप क्या समझते हैं? ऐसे आ सकता है और ऐसे भी आ सकता है कि उद्दीपन परिवर्तन कौशल को अर्थ सहित स्पष्ट कीजिए, ठीक है। Explain the stimulus variation and blackboard writing teaching skills and prepare a micro lesson plan of on any one of them any and any topics of your own choice. तो ये आपका ऐसे आएगा तो ये आपका लॉन्ग में आएगा, ठीक है। और ये ऐसे आता है इतना सा तो ये आपका शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन शॉर्ट में रहेगा, ठीक है। शॉर्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका रहता है, पुनर्बलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। री रीइंफोर्समेंट पर आपको छोटा सा शॉर्ट नोट आपको लिखना है, ठीक है। फीडबैक स्किल्स जिसको बोला जाता है, ठीक है। रीइंफोर्समेंट यानी कि पुनर्बलन पर आपको शॉर्ट नोट आपको लिखना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, जो कि फिर से शॉर्ट क्वेश्चन में आपका बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहता है। श्यामपट्ट कौशल से आप क्या समझते हैं, यानी कि ब्लैक बोर्ड स्किल्स, श्यामपट्ट का उपयोग कैसे किया जाता है लिखिए, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन वही है ब्लैक बोर्ड स्किल से ही कि श्यामपट्ट कौशल पर आधारित सूक्ष्म पाठ योजना बनाइए, है ना। तो मतलब ब्लैक बोर्ड पर आप कैसे माइक्रो टीचिंग पढ़ाते हुए कैसे कैसे क्या क्या लिखते हैं, कहाँ कहाँ ब्लैक बोर्ड पर, तो ये उसमें बताना है आपको बनाकर, है ना। ये आपका शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की जो बात करते हैं वो आपका ये रहेगा, जो कि आपका लॉन्ग में आपका रहने वाला है। शिक्षक के निष्पादन में शिक्षण के शिक्षक के निष्पादन के मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं? शिक्षक निष्पादन के मूल्यांकन की तकनीकें कौन कौन सी हैं? ये आपका लॉन्ग में आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है। बात की जाए इंग्लिश में, what do you understand by the teachers performance evaluation, what are the techniques of evaluating teachers, है ना। ये आपका लॉन्ग में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बात करते हैं शॉर्ट में रहेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा कि शिक्षक जवाबदेही पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है ना। ऐसे आ सकता है या फिर ऐसे भी आ सकता है, शिक्षक की प्रतिबद्धता प्रतिबद्धता से आप क्या समझते हैं, ठीक है। ये आपका शॉर्ट में आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका बनता है वो आपका शॉर्ट में आपका इंपॉर्टेंट बनता है कि अध्यापक की वृत्तिक आचार संहिता से आप क्या समझते हैं। तो अध्यापक की वृत्तिक आचार संहिता से आप क्या समझते हैं, ये आपका शॉर्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है। तो यही थे आज आपके यूनिट सिक्स एंड यूनिट सेवन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आपको कराए हैं, जो कि आपका सब्जेक्ट रहा था ट्रिपल टी यानी कि Teacher Teaching and Technology के। तो जो भी क्वेश्चंस मैंने आपको बताए हैं आपके एग्जाम में, वो आपको हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो इसलिए अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए। जो भी वीडियो मैं आपको बता रहा हूँ बनाकर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, कोई भी वीडियो आपको नहीं छोड़नी है। सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन कम है लेकिन बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना, जिसको याद करके आप अपनी अच्छी मेरिट बना सकते हैं, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बेल आइकन को प्रेस करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो। इसके बाद ये आपका मॉडल कंप्लीट हो चुका है, यानी कि तीन मॉडल आपके BEd 1st Year वालों के कंप्लीट हो चुके हैं। चौथा मॉडल जो आपका रह रहा है वो आपका growing up as a learner का आपका हम फटाफट से कल दो दिन में कंप्लीट कर देंगे पूरा का पूरा मॉडल। तो फटाफट से आपका ये सारा सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा, टेंशन नहीं लेनी है, पढ़ते रहना है, स्टडी हार्ड और अपना ध्यान रखना है, ठीक है। अगर बात करें एग्जाम डेट की, एग्जाम डेट का नोटिस आपका जल्दी ही आ जाएगा, तो इसलिए परेशान, परेशान नहीं होना। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको पढ़ देना छोड़ना है ना, मतलब ढील नहीं देनी है, स्टडी करते रहना है, ठीक है। अपना ध्यान रखना है, पढ़ते रहना है। नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद, थैंक यू।